दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एसी रिमोट के अंदर आने वाले इन blank बटन्स के बारे में। अगर आपको भी कंफ्यूजन है इन blank बटन्स के बारे में कि इनसे क्या होता है तो ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेके आते रहें। सबसे पहले मैं आपको ये blank बटन्स दिखा देता हूँ। daikin का एसी रिमोट है ये, और आप देखेंगे कि यहाँ पे सारे के सारे बटन्स के ऊपर कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे ये जो दो बटन है, ये दो बटन के ऊपर कुछ भी नहीं लिखा गया है। थोड़ा पास लाके अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप इजीली देख सकते हैं कि ये blank बटन है, यानी कि इन बटन्स के ऊपर कुछ भी नहीं लिखा गया है। अब इन बटन्स का यूज़ क्या होता है, मैंने आ, सबसे पहले अगर मैं आपको स्क्रीन पे भी दिखाऊं तो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि जो ये मैं इमेज अभी चला रहा हूँ, इसमें भी आप देख सकते हैं कि एसी के जो मैनुअल है उसके ऊपर भी सारी की सारी चीजें मेंशन करी गई हैं अलग अलग बटन्स के बारे में कि किस बटन का क्या यूज होता है, लेकिन इन blank बटन्स के बारे में कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है। यानी कि ये जो blank बटन्स होते हैं ये स्पेयर बटन्स होते हैं। इवन मैंने इनके कस्टमर सर्विस से भी बात करी, daikin ac remote के कस्टमर सर्विस से, तो उन्होंने बताया कि ये जो बटन्स होते हैं ये free buttons होते हैं। अगर आपके एसी रिमोट के अंदर कोई बटन खराब हो जाता है तो सर्किट को कुछ इस तरीके से डिजाइन किया जाता है कि इन बटन्स का आप यूज कर सकें। अभी एक बारी मेरा एसी ऑन है, उसमें भी मैं आपको दिखा देता हूँ क्या इन blank बटन्स की मदद से हम कोई कमांड दे सकते हैं एसी को या नहीं दे सकते हैं, जिससे कि आपको ये क्लियर हो जाए कि अगर हम इन बटन्स को प्रेस करते हैं तो क्या कोई बीप आती है या फिर एसी के अंदर किसी तरीके की कोई कमांड जाती है या नहीं जाती है। तो अभी आप देख सकते हैं सामने की तरफ मेरा जो एसी है वो ऑन है। अगर आप एसी में सामने की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे जो आपको ग्रीन लाइट है वो भी जली हुई दिख जाती है। That means कि एसी अभी काम कर रहा है। अब एक बार ये जो blank बटन है इस तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे ये जो दो blank बटन है इनको मैं एक बार प्रेस करके दिखाता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पे अभी मैं इनको प्रेस कर रहा हूँ तो कोई भी कमांड जो है वो एसी में नहीं जा रही है। That means कि ये जो blank बटन होते हैं ये स्पेयर बटन होते हैं या इनको free buttons भी कहते हैं। अगर आपके एसी रिमोट का कोई बटन खराब हो जाए तो सर्किट को कुछ इस तरीके से डिजाइन किया गया कि इन बटन्स को यूज में लाया जा सके। अब एक बारी मैं आपको ये भी करके दिखा देता हूँ, जो ऊपर टेम्परेचर के बटन है उनको अप डाउन करके दिखा देता हूँ, जिससे कि आपको आइडिया लग जाए कि एसी जो है वो कमांड ले रहा है या नहीं ले रहा है। तो आप देखेंगे कि जैसे मैं टेम्परेचर अप डाउन के जो बटन कर उनको प्रेस कर रहा हूँ तो एसी जो है वो कमांड ले रहा है, लेकिन जैसे मैं इन बटन्स को अगेन प्रेस कर रहा हूँ तो आप देखेंगे एसी कोई कमांड नहीं ले रहा है। तो दोस्तों वीडियो आपने देख ही लिया होगा। अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन पर जाकर हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।